सेंसेक्स और निफ्टी बुधवार 10 अप्रैल को बढ़त के साथ कारोबार कर रहे हैं। निफ्टी इंडेक्स में 21,710 के इसके पिछले स्विंग लो के स्तर से अब तक करीब 4.5 की तेजी आ चुकी है। निफ्टी ने ये स्तर 20 मार्च को छुआ था। इस बीच वॉलेटिलिटी इंडेक्स भी 11.36 के स्तर है, जो बाजार पर बुल्स गैंग की पकड़ की ओर इशारा करता है। सैमको सिक्योरिटी के टेक्निकल एनालिस्ट ओम मेहरा ने कहा कि निफ्टी जब तक 22,450 के स्तर से ऊपर बना हुआ है तब तक हर गिरावट पर खरीदारी की रणनीति को अपनाया जा सकता है। वहीं अगर इंडेक्स इस स्तर से नीचे आया तो बुलिश मूवमेंट सुस्त पड़ सकता है और निफ्टी 22,200 तक फिसल सकता है। इसके साथ ही ओम मेहरा ने 3 स्टॉक्स भी बताए जिन पर दाव लगाकर निवेश अगले 2 से 3 हफ्तों में 9% तक की कमाई कर सकते हैं। इप्का लेबोरेटरीज, इस शेयर में खरीदारी की सलाह है। इसके लिए टारगेट प्राइस 1420 रुपए है, जबकि स्टॉप लॉस 1270 रुपए पर लगाने की सलाह दी गई है। शॉर्ट टर्म में ये शेयर 7.4% तक रिटर्न दे सकता है। इप्का लैब के शेयर ने अपने सपोर्ट जोन से जोरदार वापसी की है। साथ ही पिछले 2 कारोबारी सत्रों के दौरान इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम में भी अहम उछाल देखा गया। RSI जैसे इंडिकेटर्स भी 70 के स्तर पर स्थिर बने हुए हैं। इसके अलावा कप एंड हैंडल पैटर्न से ब्रेकआउट भी एक बुलिश सेटअप की पुष्टि करता है। इस टेक्निकल स्ट्रक्चर के आधार पर इस शेयर को 1322 रुपए के आसपास खरीदने की सलाह दी जाती है। मैक्स हेल्थ केयर इंस्टीट्यूट, इस शेयर में निवेश की सलाह है। इसके लिए टारगेट प्राइस 900 रुपए है, वही स्टॉप लॉस 792 रुपए रखने की सलाह है। शॉर्ट टर्म में ये शेयर 8.6% तक रिटर्न दे सकता है। मैक्स हेल्थ केयर के शेयर ने डबल बॉटम फॉर्मेशन बनाने के बाद डाउन ट्रेंड लाइन से ब्रेकआउट दिया है। ऐसा लगता है कि स्टॉक अब मजबूती के साथ मिडल बोलिंगर बैंड के ऊपर स्थित है और इसका RSI भी 60 के स्तर से ऊपर बना हुआ है। स्टॉक के 835 रुपए के स्तर से ऊपर बंद होने के बाद इसमें आगे और तेजी आ सकती है। इस टेक्निकल स्ट्रक्चर के आधार पर इस शेयर को 828.40 रुपए के आसपास खरीदने की सलाह दी जाती है। तीसरा है सेल, इस शेयर में खरीदारी की सलाह है। इसके लिए टारगेट प्राइस 165 रुपए है, वही स्टॉप लॉस 144 रुपए पर रखने की सलाह है। शॉर्ट टर्म में ये शेयर 9% तक रिटर्न दे सकता है। सेल के शेयर ने डबल बॉटम फॉर्मेशन बनाने के बाद मजबूत रिकवरी दिखाई है और फिलहाल ये अपने 20 दिनों के डेली मूविंग एवरेज से ऊपर कारोबार कर रहा है। डेली चार्ट पर कीमतों में तेजी के साथ वॉल्यूम में भी उछाल देखा जा सकता है। इसका RSI 70 के करीब है, जो स्टॉक की ताकत को दिखाता है। ऐसे में इस टेक्निकल स्ट्रक्चर को देखते हुए इस शेयर को 152 रुपए के आसपास खरीदने की सलाह दी जाती है।